अगर आप शिवरात्रि का व्रत हैं और भोग लगाने के लिए सोच रहे हैं कि क्या बनाऊँ तो ये वीडियो आपके लिए है, ज़रूर देखिएगा। तो शिवरात्रि पे भोग लगाने के लिए बहुत ही शानदार सूजी का रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए देखते हैं कैसे बनता है। तो मैं सबसे पहले चाशनी बना लूँगी और चाशनी बनाने के लिए यहाँ पे मैं डेढ़ कप पानी ले रही हूँ। तो आप देख सकते हो कि कौन सा कप है हमारे पास। तो मैं इससे डेढ़ कप पानी ले रही हूँ। अगर वीडियो मेरी कहीं से भी अच्छी लगती है तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। यहीं पर मैं एक कटोरी चीनी डाल रही हूँ। आप क्वांटिटी ज़्यादा या कम कर सकते हो। अब चीनी को हमें मेल्ट करना है, चाशनी नहीं बनानी है दोस्तों। तो चीनी हमारा देखिए मेल्ट हो चुका है। आप देख सकते हो कि चीनी मेल्ट हो चुका है। अब इसमें आप कलर डालना चाहते हो तो डाल लो और थोड़ी सी इलायची डालना चाहते हो डालो फ्लेवर के लिए। तो चलिए चाशनी हमारी तैयार हो गई। अब इसे किनारे करते हैं, एक पैन लेते हैं। पैन में एक छोटी कटोरी घी लेते हैं। तो हम घी से ही बनाएँगे क्योंकि हमें भोग लगाना है और व्रत के लिए तैयार करना है तो घी लेंगे और सूजी लेंगे, मोटा या पतला कोई भी चलेगा, जो भी आपके पास सूजी हो वो ले लीजिए। भगवान ये नहीं कहते कि हमें ये स्पेशल बना कर दो। तो चलिए यहाँ पे हम इसको अच्छे से भून लेंगे। तो कलर आप डालेंगे तो भूनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हल्का गर्म कर लेंगे तो कलर से हमारा हो जाता है। पर मैं यहाँ पे ब्राउन करूँगी क्योंकि मैं कलर का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं कर रही हूँ, क्योंकि पूजा के लिए हमारा ये बन रहा है रेसिपी, तो इसीलिए मैं कलर का इस्तेमाल नहीं करूँगी। आप चाहो तो कर सकते हो अगर घर में खाना हो तो। तो यहाँ पर देखिए भून गया है, आधा भून गया है। अब थोड़ी सी और भूनूँगी तो थोड़ा टाइम लगता है, दो से तीन मिनट दोस्तों, आप घबराइएगा मत। बहुत ही शानदार रेसिपी बनकर तैयार हो रही है भगवान के भोग के लिए। अब जो चाशनी बनाई थी मैं थोड़ी थोड़ी करके मात्रा में चलाते चलाते इसमें डालते जाऊंगी, एक तरफ चलाते जाऊंगी। बहुत ही शानदार मिठाई होगी बनकर तैयार यहाँ पे। तो लीजिए हमारा सूजी और चाशनी मिक्स हो चुका है। अब इसे अच्छे से चलाते चलाते पकने दूंगी, एकदम दानेदार सूजी की बर्फ़ी होगी तैयार। तो चलिए यहाँ पर देखिए पकते हुए आधा पक चुका है, तो आप देख सकते हो गाढ़ा अब धीरे धीरे होने लगा है और ऊपर घी आने लगा है। तो इसी तरह से हमें तैयार करना था और बहुत ही हेल्दी और टेस्टी बनने वाली है। भगवान भी और आप भी दोनों खुश हो जाओगे और बहुत ही अच्छा शानदार बनकर तैयार होगा। तो देखिए हमारा बर्फ़ी बनाने लायक तैयार हो चुका। मैं पूरा करके इसको दिखा रही हूँ। इतना तक हमें लाकर छोड़ना है, पतला बिल्कुल मत रखिएगा। तो हमारा हो गया है बर्फ़ी बनाने के लिए तैयार। तो देख सकते हो आप कितना दानेदार एकदम मावा जैसा बर्फ़ी तैयार हो रहा है। तो चलिए इसे मैं सर्व कर लेती हूँ। छोटी सी प्लेट लेती हूँ, इसमें पहले घी लगाकर अच्छे से कर लेती हूँ तैयार, ताकि अंदर से चिपके नहीं। और इसमें जो बनाकर मैं सूजी का रखी थी उसे इसमें ट्रांसफ़र कर दूँगी। तो देखिए कलछी की मदद से सहायता से इसमें डालते जाइए और अच्छा से सेट कर लीजिए। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी आज दानेदार सूजी का बर्फ़ी तैयार हो रहा है दोस्तों। तो आपको भोग लगाना हो या व्रत में खाना हो तो इस तरह से ज़रूर बनाइएगा और खाइएगा और इन्जॉय कीजिएगा। बहुत अच्छा और टेस्टी भी लगता है और भगवान के चढ़ाने के लिए भी बहुत अच्छा है। मैं तो यही तैयारी की थी, आप क्या तैयारी कर रहे हो हमें ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तो मैं भोग लगाने के लिए यही सूजी की बर्फ़ी तैयारी करी हूँ और इसी को भोग लगाऊँगी और खाऊँगी भी। तो चलिए इसे मैं सेट कर ली थी 10 से 15 मिनट और इसे काट लेती हूँ। काट कर इसे जो भी शेप आप देना चाहते हो, बर्फ़ी जैसा, चौकोन, जो शेप देना चाहते हो वो दे दीजिए। तो मैं काजू कतली का शेप दे रही थी और चाकू से ना काट कर मैं कल पलटा से इसलिए काट रही हूँ कि काटने में मुझे आसानी होती है, चाकू से काटने में थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है। तो पलटे की मदद से बहुत अच्छा कट जाता है। तो आप देख सकते हो। तो शानदार सूजी की बर्फ़ी बनकर तैयार हो गई है। आप भी अपने घर में बनाइएगा इस तरह से और इन्जॉय कीजिएगा। हाँ दोस्तों, थोड़ी सी और ध्यान दीजिएगा, अगर चाशनी की जगह दूध में बनाइएगा, सूजी डालिएगा तो उससे और अच्छा टेस्टी बन जाएगा और ही ज़्यादा टेस्ट आ जाएगा। तो चलिए मैं थोड़ी सी काजू और थोड़ा सा केसर से सर्व कर दे रही हूँ। तो कितनी सुंदर दिख रही है ना। तो लीजिए, सूजी का दानेदार बर्फ़ी हो गई तैयार, बहुत ही टेस्टी। तो लीजिए एंजॉय कीजिए और भोग लगाने के लिए और खाने के लिए व्रत पर तैयार है, खाइए और एंजॉय कीजिए। तो फ्रेंड आज की रेसिपी हमारी कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट पे और लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में अच्छी सी रेसिपी के साथ। Bye bye friend.